नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। Sabhako shiksha यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में बिहार पुलिस के लिए भूगोल के टॉप सौ प्रश्न देखेंगे। ये सभी प्रश्न मोस्ट इम्पोर्टेंट और सेलेक्टेड क्वेश्चन है, तो ये आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। जैसा कि दोस्तों आप लोगों को मालूम है कि बिहार पुलिस का एग्ज़ाम जो है चौबीस सितंबर से होने वाला है, तो दोस्तों आपके एग्ज़ाम में बहुत ही कम समय बचा हुआ है, तो आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई पर फोकस करना है। इसीलिए हमारे चैनल पर जो है लगातार मैराथन क्लासेज आ रही हैं ताकि आपकी एग्ज़ाम में ज़्यादा से ज़्यादा सहायता मिल सके। तो दोस्तों आप लोग को इस चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को क्लिक करना है ताकि कोई भी वीडियो डाला जाए तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। तो चलिए बिना देर किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों वीडियो के लास्ट में आप कमेंट करके बताइएगा कि आपने इन सौ प्रश्न में कितने प्रश्न सही किए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला, गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है और यह प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। ऑप्शन ए है Padma, option B Jamuna, option C मेघना और ऑप्शन डी है सांगपो। तो गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, गंगा नदी को बांग्लादेश में जो है पद्मा के नाम से जाना जाता है, ये इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित राज्यों में से किसकी तटरेखा सर्वाधिक है? यानी कि ऐसा कौन सा राज्य है जिसकी तटरेखा सबसे लंबी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, गुजरात की जो तटरेखा सबसे लंबी है, ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन, कर्क रेखा निम्नलिखित में से किन राज्यों से होकर गुजरती है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। पहला है गुजरात, तो गुजरात से जो है कर्क रेखा होकर गुजरती है। दूसरा झारखंड, तो झारखंड से भी जो है कर्क रेखा होकर गुजरती है। चौथा है मिजोरम, तो मिजोरम से भी जो है कर्क रेखा होकर गुजरती है, लेकिन असम से जो है कर्क रेखा होकर नहीं गुजरती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एक दो चार, सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार, भारत के पश्चिमी तट का उत्तरी भाग जाना जाता है। मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, कोंकण तट के नाम से जाना जाता है, सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पाँच, भारत तथा चीन के बीच की सीमा बनाने वाली रेखा है, यानी कि भारत और चीन के बीच की सीमा रेखा का क्या नाम है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, भारत तथा चीन के बीच की सीमा रेखा जो है मैकमोहन रेखा है, बीस का सही उत्तर है। रेडक्लिफ रेखा की बात करें तो ये भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा है। डुरंड रेखा जो है अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा है। तो ये भी पॉइंट आप लोग को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः, न्यूम्यूर द्वीप जो है किन देशों के मध्य विवाद का कारण है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है, बहुत बार यह प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, भारत और बांग्लादेश के बीच जो है विवाद का कारण है। बीस का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात, भारत के किस प्रदेश की सीमाएँ तीन देशों क्रमशः नेपाल, भूटान एवं चीन से मिलती हैं? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सिक्किम राज्य की सीमा जो है तीन देशों के साथ लगती है। डी इसका करेक्ट आंसर है। और वे तीन देश कौन-कौन से हैं? तो नेपाल, भूटान एवं चीन। मोस्ट वीवीआई प्रश्न है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन नंबर तीन, तीनों ओर से स्थल से घिरे भाग को क्या कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, तीनों ओर से स्थल से घिरे भाग को जो है प्रायद्वीप कहते हैं। ए इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ, निम्न में से खुला सागरीय बंदरगाह है। मोस्ट वीवीआई प्रश्न है, इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, खुला सागरीय बंदरगाह जो है चेन्नई है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस, किस राज्य की सीमा जो है नेपाल से नहीं लगती है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है, बहुत बार ऐसे प्रश्न एग्जाम में पूछे गए हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, Himachal Pradesh की सीमा जो है नेपाल के साथ नहीं लगती है। बी इसका करेक्ट आंसर है। बाकी उत्तराखंड की सीमा जो है नेपाल के साथ लगती है, उत्तर प्रदेश की भी लगती है और सिक्किम की भी लगती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, डंकन पास किसके बीच स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number C, Duncan pass जो है दक्षिणी अंडमान एवं छोटा अंडमान के मध्य स्थित है। सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह, निम्नलिखित में से कौन सा देश भारतीय उपमहाद्वीप के अंतर्गत शामिल नहीं किया जाता है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, श्रीलंका जो है भारतीय उपमहाद्वीप के अंतर्गत शामिल नहीं किया जाता है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह, भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो है बांग्लादेश के साथ लगती है। डी इसका करेक्ट आंसर है। और कितना? तो चार हजार छियानवे, यह भी आप लोग को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह, स्वतंत्रता से पूर्व कौन सा भारतीय क्षेत्र काला पानी के नाम से जाना जाता था? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, Andaman Nicobar द्वीप समूह। बीस का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है, बहुत बार यह प्रश्न पूछा गया है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान जो है उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। बीस का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्नलिखित में से नदियों की लंबाई का सही अवरोही क्रम कौन सा होगा? एक होता है आरोही क्रम, एक होता है अवरोही क्रम। तो ये पूछा गया है अवरोही क्रम। अवरोही क्रम का मतलब होता है कि बड़े से छोटे की तरफ। जैसे अगर मान लीजिए पाँच है तो पाँच के बाद चार, चार के बाद तीन, तीन के बाद दो, दो के बाद एक। तो ये जो सीरीज है ये आपका अवरोही क्रम का सीरीज है। तो इसी सीरीज में जो है नदियों की लंबाई के आधार पर बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सोलह का option number A, Brahmaputra. Brahmaputra के बाद गंगा, गंगा के बाद गोदावरी और गोदावरी के बाद नर्मदा। तो ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह, गंगा एवं ब्रह्मपुत्रा की संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मेघना। गंगा एवं ब्रह्मपुत्रा की संयुक्त जलधारा जो है मेघना के नाम से जानी जाती है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह, निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य जंगली हाथियों के लिए प्रसिद्ध है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, पेरियार अभ्यारण्य जो है जंगली हाथियों के लिए प्रसिद्ध है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, गंगा एवं ब्रह्मपुत्रा की संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मेघना के नाम से जानी जाती है। सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस, निम्नलिखित नदियों में से भारत में किस नदी पर सबसे लंबा सड़क सेतु है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, गंगा नदी पर जो है सबसे लंबा सड़क सेतु है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, पटकाई पहाड़ियाँ भारत को अलग करती हैं। मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पटकाई पहाड़ियाँ जो है भारत को म्यांमार से अलग करती हैं। बीस का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बाईस, राज्य समूह जिनसे मणिपुर की सीमाएं लगी हुई हैं, यानी कि ऐसा राज्य समूह बताना है कि जिनका जो है मणिपुर से सीमा लगा हुआ है। तो इसका करेक्ट आंसर है option number C, Nagaland, Assam और मिजोरम। ये तीनों राज्य की सीमाएं जो है मणिपुर से लगी हुई हैं। सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेईस, भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा का निर्धारण किसने किया? इसका करेक्ट आंसर है option number B, sir Cyril John Radcliffe ने। बीस का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौबीस, निम्नलिखित राज्यों में से कौन से राज्य तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है, बहुत बार यह प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, त्रिपुरा राज्य जो है बांग्लादेश से तीनों तरफ से घिरा हुआ है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, लक्षद्वीप समूह स्थित है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, लक्षद्वीप समूह जो है अरब सागर में स्थित है, ये इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छब्बीस, भारत के किस भाग में बैरन ज्वालामुखी द्वीप स्थित है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है और यह प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो 26 का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, बैरन ज्वालामुखी द्वीप जो है अंडमान द्वीप समूह में स्थित है, ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, क्षेत्रफल के क्रम में भारत के तीन बड़े राज्य हैं। मोस्ट वीवीआई प्रश्न है, इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, क्षेत्रफल की दृष्टि में सबसे बड़ा राज्य राजस्थान, उसके बाद मध्य प्रदेश, उसके बाद महाराष्ट्र। तो ए इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, कौन सा राज्य उत्तर पूर्वी राज्य की सात बहनों का भाग नहीं है? यहाँ पर क्वेश्चन थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हो गया है, नहीं बताना है आपको। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पश्चिम बंगाल जो है सात बहनों का राज्य का हिस्सा नहीं है, बी इसका करेक्ट आंसर है। बाकी मेघालय, अरुणाचल प्रदेश और त्रिपुरा ये जो है सात बहनों यानी कि सेवन सिस्टर का राज्य के हिस्सा है, बाकी जो है आपका पश्चिम बंगाल नहीं है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतीस, गंगा और ब्रह्मपुत्रा नदियों का उद्गम स्थान क्रमशः है। मोस्ट वीवीआई प्रश्न है, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, गंगा नदी का उद्गम स्थान जो है उत्तराखंड में है और ब्रह्मपुत्रा नदी का जो है तिब्बत में है। तो डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीस, तिब्बत में बहने वाली नदी सांगपो निम्नलिखित में से किससे होकर भारत में प्रवेश करती है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सांगपो नदी जो है भारत में अरुणाचल प्रदेश से होकर प्रवेश करती है। सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकतीस, सुंदरबन डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, गंगा और ब्रह्मपुत्रा नदी जो है सुंदरबन डेल्टा बनाती हैं। सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बत्तीस, डुरंड लाइन निम्नलिखित में से किन दो देशों के बीच की सीमा रेखा है? तो इसका सही उत्तर है option number B, Durand line जो है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच की सीमा रेखा है। बीस का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैंतीस, भारत का पूर्वोत्तम स्थान निम्नलिखित में से किस राज्य में अवस्थित है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। तैंतीस का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, भारत का पूर्वोत्तम स्थान जो है अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौंतीस, निम्नलिखित प्रमुख भारतीय नगरों में से कौन सा एक सबसे अधिक पूर्व की ओर अवस्थित है? तो इसका सही उत्तर है option number C Lucknow. C इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंतीस, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली का निर्माण करने वाली नदी है। तो पैंतीस का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, माजुली द्वीप का निर्माण करने वाली नदी ब्रह्मपुत्रा है। डी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छत्तीस, तिब्बत में मानसरोवर झील के पास किस नदी का उद्गम स्थान है? ऑप्शन ए है Sindhu, option B Sutlej, option C Brahmaputra और ऑप्शन डी है इनमें से सभी। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी, यानी कि सिंधु नदी, सतलज नदी और ब्रह्मपुत्रा नदी, इन तीनों नदियों का उद्गम स्थान जो है मानसरोवर झील के पास से है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतीस, निम्न में से किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, बिहार का शोक जो है कोसी नदी को कहा जाता है। बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तीस, कौन सा महत्वपूर्ण अक्षांश भारत को दो लगभग बराबर भागों में विभाजित करता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, सैंतीस डिग्री तीस मिनट उत्तर जो है ये भारत को लगभग दो बराबर भागों में विभाजित करता है। बीस का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतालीस, अरावली एवं विंध्य श्रृंखला के मध्य कौन सा पठार स्थित है? तो उनतालीस का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, अरावली एवं विंध्य श्रृंखला के मध्य जो है मालवा का पठार स्थित है। ए इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चालीस, उत्तर भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को क्या कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, भांवर कहा जाता है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकतालीस, कोरी निवेशिका जिस पर स्थित है वह है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, कोरी निवेशिका जो है कच्छ का लिटिल रन में स्थित है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बयालीस, शिव समुद्रम किस नदी पर बनाया गया द्वीप है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, कावेरी नदी पर बनाया गया द्वीप है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरालीस, भारतीय मानक समय का याम्योत्तर नहीं गुजरती है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, महाराष्ट्र से। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौवालीस, निम्न में से कौन सी नदी हिमालय से परे की नदी है? तो इसका करेक्ट आंसर है चौवालीस का ऑप्शन नंबर सी, सतलज नदी जो है हिमालय से परे की नदी है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, वे दो प्रमुख नदियाँ कौन सी हैं जो अमरकंटक पठार से निकलती हैं परंतु अलग-अलग दिशा में बहती हैं? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, नर्मदा और सोन नदी। नर्मदा और सोन नदी जो है अमरकंटक के पठार से निकलती हैं लेकिन अलग-अलग दिशा में बहती हैं। सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छियालीस, निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल का शोक कहलाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, दामोदर नदी जो है बंगाल का शोक कहलाती है। डी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, निम्नलिखित में से कौन केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, गोवा जो है एक केंद्र शासित प्रदेश नहीं है, ए इसका करेक्ट आंसर है। बाकी अगर लक्षद्वीप, दादर नगर हवेली और चंडीगढ़ जो है ये आपका एक केंद्र शासित प्रदेश है, लेकिन गोवा जो है क्या है आपका एक पूर्ण राज्य है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के तट का नाम है। तो अड़तालीस का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के तट को जो है कोरोमंडल कहते हैं, ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनचास, भारत के लिए समुद्र मार्ग की खोज का श्रेय जाता है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, भारत के लिए समुद्र मार्ग का खोज का श्रेय जो है पुर्तगालियों को जाता है। सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचास, पूर्वी तटीय मैदान का एक अन्य नाम है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, कोरोमंडल तटीय मैदान। सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्यावन, भारत के भौगोलिक मानचित्र कौन तैयार करता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, भारत के भौगोलिक मानचित्र जो है भारतीय सर्वेक्षण विभाग तैयार करता है। डी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बावन, निम्नलिखित में से कौन भारत में ज्वालामुखी द्वीप है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, बैरन द्वीप जो है भारत में एक ज्वालामुखी द्वीप है। डी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरपन, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत का प्रवाल द्वीप समूह है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। तिरपन का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, लक्षद्वीप जो है भारत का एक प्रवाल द्वीप समूह है। डी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौवन, भारत के राज्यों का निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिम की राज्य की ओर इंगित करता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, सबसे पूर्वी राज्य जो है आपका अरुणाचल प्रदेश है और सबसे पश्चिमी राज्य गुजरात है। तो डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचपन, निम्न में से कौन सा मिलान सही नहीं है? तो दार्जिलिंग जो है पश्चिम बंगाल में सही है, माउंट आबू राजस्थान में ये भी सही है, सी कोडाकनाइल तमिलनाडु में ये भी सही है, लेकिन शिमला उत्तर प्रदेश में नहीं है, ये गलत होगा। तो डी ही क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि इसमें पूछा गया था सही मिलान नहीं है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छप्पन, मन्नार की खाड़ी किसके तट के साथ अवस्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, मन्नार की खाड़ी जो है तमिलनाडु के तट के साथ अवस्थित है, ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर संतावन, किस भारतीय राज्य की सीमा सर्वाधिक राज्यों की सीमा को स्पर्श करती है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, उत्तर प्रदेश की जो है सीमा सबसे अधिक राज्यों की सीमा के साथ स्पर्श करती है, सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अंठावन, भारत के दक्षिण में सबसे दूरस्थ स्थल कौन है? तो अंठावन का करेक्ट आंसर है option number C, Indira point जो है भारत के दक्षिणतम में सबसे दूरस्थ स्थल है, सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनसठ, भारतीय भूमि का सर्वाधिक उत्तरी भाग है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, इंदिरा काल जो है भारतीय भूमि का सर्वाधिक उत्तरी भाग है, डी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर साठ, भारत की मुख्य भूमि को रामेश्वरम द्वीप से कौन अलग करता है? तो इसका सही उत्तर है option number B, Pamban channel, बीस का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकसठ, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए, भारत पूर्णतः उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, सही है। बी, भारत की आकृति चतुष्कोणीय है, यह भी सही है। सी, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत जो है विश्व में सातवें तथा जनसंख्या की दृष्टि से दूसरे नंबर पर है, यह भी कथन सही है। ऑप्शन डी की बात करें, उपयुक्त सभी कथन सत्य हैं, तो डी इसका करेक्ट आंसर है, सभी कथन क्या हैं, सत्य हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बासठ, कौन सी अक्षांश रेखा जो है भारत के मध्य से होकर गुजरती है? बहुत ही सिंपल प्रश्न है, इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, कर्क रेखा जो है भारत के मध्य से होकर गुजरती है, ये इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरसठ, निम्न द्वीपों के युग्मों में से कौन सा एक दस अंश यानी कि दस डिग्री चैनल द्वारा जो है आपस में पृथक किया जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, अंडमान और निकोबार जो है दस डिग्री चैनल द्वारा आपस में अलग किया जाता है, ये इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौंसठ, भारत के सुदूर पूर्व में कौन सा देश भारत के साथ सर्वाधिक लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी म्यांमार, बीस का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंसठ, निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती है? पाकिस्तान के साथ लगती है, बांग्लादेश के साथ भी लगती है, भूटान के साथ भी लगती है, लेकिन श्रीलंका के साथ जो है भारत की कोई अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती है। डी का इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छाछठ, सबसे छोटी स्थलीय सीमा भारत की किस देश के साथ है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, भूटान के साथ जो है भारत की सबसे छोटी स्थलीय सीमा है, डी इसका करेक्ट आंसर है। और दोस्तों ये ऑप्शन के अनुसार है, अगर ऐसे में बात की जाए तो अफगानिस्तान के साथ जो है भारत की सबसे कम सीमा लगती है, लेकिन अगर चारों ऑप्शन दिया है तो इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो है भूटान के साथ जो है सबसे कम सीमा भारत की लगती है, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सड़सठ, लक्षद्वीप समूह में द्वीपों की संख्या है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, लक्षद्वीप द्वीप समूह में द्वीपों की संख्या जो है छत्तीस है, सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़सठ, दक्षिण गंगोत्री क्या है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है, अड़सठ का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, दक्षिण गंगोत्री जो है अंटार्कटिका में स्थापित भारतीय वैज्ञानिक अनुसंधान केंद्र है, डी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, संसार की छत कहा जाता है। मोस्ट वीवीआई प्रश्न है, बहुत बार यह प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है। तो उनहत्तर का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, संसार का छत जो है पामीर के पठार को कहते हैं, बीस का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्तर, लैगून पर विकसित बंदरगाह है। तो सत्तर का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कोची बंदरगाह जो है लैगून पर विकसित बंदरगाह है, बीस का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान कीबुल उद्यान लामजाओ कहाँ पर है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मणिपुर में है, सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बहत्तर, नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य जो है गुजरात में स्थित है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, नंदा देवी जीवमंडल किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है option number D, Nanda Devi जीवमंडल जो है उत्तराखंड में स्थित है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, नामदफा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, नामदफा वन्यजीव अभ्यारण्य जो है अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। ये इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचहत्तर, भारत में किस जलप्रपात को लोकप्रिय रूप से नियाग्रा जलप्रपात के तौर पर जाना जाता है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, चित्रकूट जलप्रपात को जो है भारत में नियाग्रा जलप्रपात के तौर पर जाना जाता है। बीस का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, नर्मदा नदी पर जो है धुआंधार जलप्रपात स्थित है। इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, कपिल धारा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो सतहत्तर का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, कपिल धारा जलप्रपात जो है नर्मदा नदी पर स्थित है। सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठहत्तर, विश्व विख्यात जोग या गरसोप्पा जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, गरसोप्पा जलप्रपात जो है कर्नाटक राज्य में स्थित है। ये इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्यासी, रूपकुंड झील जिसे कंकाल झील जो एक हिम झील है वह उत्तराखंड के राज्य में किस जिले में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, उत्तराखंड के चमोली जिला में स्थित है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अस्सी, हैदराबाद एवं सिकंदराबाद के बीच कौन सा झील स्थित है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, हैदराबाद एवं सिकंदराबाद के बीच जो है हुसैन सागर झील स्थित है। डी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्यासी, निम्नलिखित में से कौन सा एक लैगून झील नहीं है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, अष्टमुदी झील जो है एक लैगून झील नहीं है। ये इसका करेक्ट आंसर है। बाकी चिल्का झील, पेरियार झील और पुलिकट झील जो है यह लैगून झील है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बयासी, भारत में ताजे जल की सबसे बड़ी झील उलर किस राज्य में स्थित है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, उलर झील जो है जम्मू कश्मीर में स्थित है। डी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरासी, भारत की निम्न झीलों में कौन सा असम में अवस्थित है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, चपनाला झील जो है असम राज्य में स्थित है। डी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौरासी, सबसे बड़ी मानव निर्मित झील कौन सी है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। इसका सही उत्तर है option number B, Govind Sagar झील जो है मानव निर्मित सबसे बड़ी झील है। बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पिचासी, निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित नहीं है? ऑप्शन ए लोकटक, तो लोकटक झील जो है मेघालय में नहीं है, तो पहला ही सम्मिलित नहीं है। लोकटक झील कहाँ है? तो मणिपुर में है। वेम्बनाड झील केरल में है। डल झील जम्मू कश्मीर, पुलिकट झील आंध्र प्रदेश। तो ये तीनों तो सही हैं, लेकिन जो है पहला ऑप्शन दिया है ये सम्मिलित नहीं है, तो पहला ही क्या होगा? सही होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छियासी, वेम्बनाड झील किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, वेम्बनाड झील जो है केरल राज्य में स्थित है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सतासी, लोनार झील किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, लोनार झील जो है महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, उत्तर पूर्वी भारत की सबसे बड़ी झील लोकटक किस राज्य में स्थित है? तो लोकटक झील जो है मणिपुर राज्य में स्थित है। बीस का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नवासी, निम्नलिखित में से कौन सही सम्मिलित नहीं है? बोमडीला दर्रा अरुणाचल प्रदेश सही है। सिपली किला दर्रा हिमाचल प्रदेश ये भी ठीक है। नाथुला दर्रा मेघालय ये गलत है। नाथुला दर्रा कहाँ है? सिक्किम में है। जोजिला दर्रा जम्मू कश्मीर में। तो कौन सही सम्मिलित नहीं है? तो सी वाला जो है सही सम्मिलित नहीं है और सी ही इसका क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नब्बे, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है? नाथुला दर्रा ये जो है आपका अरुणाचल प्रदेश में नहीं, सिक्किम में है, तो पहला ही क्या है? सही सम्मिलित नहीं है। लिपुलेख दर्रा जो है ये उत्तराखंड में है, ठीक है। रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश यह भी ठीक है और पालघाट दर्रा केरल में ये भी ठीक है। लेकिन जो पहला दिया है पहला सही सम्मिलित नहीं है, पहला ही क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, खैबर दर्रे से कौन से देश जुड़े हैं? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, खैबर दर्रा से जो है अफगानिस्तान और पाकिस्तान जुड़ा है। सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बानवे, नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो नाथुला दर्रा जो है सिक्किम में स्थित है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरानवे, पालघाट निम्नलिखित में से किनके मध्य स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, पालघाट जो है नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियों के मध्य स्थित है। ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौरानवे, बुर्जिला दर्रा निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो चौरानवे का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, बुर्जिला दर्रा जो है जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। बीस का करेक्ट आंसर है। और दोस्तों जम्मू कश्मीर अब एक केंद्र शासित प्रदेश बन गया है, इस पॉइंट को भी आप लोग को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंचानवे, तिब्बत में बहने वाली सांगपो नदी निम्नलिखित में से किससे होकर भारत में प्रवेश करती है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, सांगपो नदी जो है भारत में अरुणाचल प्रदेश से होकर प्रवेश करती है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छियानवे, निम्न में से कौन सी नदी यमुना नदी में नहीं मिलती है? ऑप्शन ए केन नदी जो है यमुना नदी में मिलती है, ऑप्शन सी चंबल नदी भी जो है यमुना नदी में मिलती है और बेतवा नदी भी जो है यमुना नदी में मिलती है। लेकिन सोन नदी जो है, सोन नदी यमुना नदी में नहीं मिलती है। बीस का क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर संतानवे, टिक्का रोग किस फसल से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, टिक्का रोग जो है मूंगफली के फसल से संबंधित है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अंठानवे, हरित बाली रोग किस फसल से संबंधित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, हरित बाली रोग जो है बाजरे की फसल से संबंधित है। सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर निन्यानवे, भारत की राष्ट्रीय आय का मुख्य स्रोत है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, भारत की राष्ट्रीय आय का मुख्य स्रोत जो है सेवा क्षेत्र है। बीस का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सौ, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन की स्थापना कब हुई? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन की स्थापना जो है उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में हुई। बीस का सही उत्तर है। और दोस्तों ये वीडियो का अंतिम प्रश्न था, आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। अगर आप लोग को हमारी मेहनत पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।